Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 150 यानी 150। तो चलिए देखते हैं अपना अगला अलंकार। ठीक है, तो अगला अलंकार है हमारा असंगति अलंकार। कौन सा? असंगति अलंकार। ठीक है, पहली बात आप ये समझें कि अ शब्द, ठीक है, अवर्ण जो है जुड़ जाने पर किसी उपसर्ग के रूप में अगर आ जुड़ रहा है तो वो अपने आप में ही नेगेटिव हो जाता है। क्या हो जाता है? नेगेटिव वर्ड हो जाता है, यानी कि इसका अर्थ होता है नहीं। ठीक है, नहीं, आ मीन्स नहीं। जैसे सफलता का विपरीत क्या होता है? असफलता। ठीक है, सफलता का विपरीत असफलता। ठीक है, सहायक, सहायक का विपरीत असहायक। ठीक है, तो इस तरीके से यानी कि ना होना, अ लगने से क्या हो जाएगा? आ का अर्थ होता है नहीं या फिर ना होना। ठीक है, अब देखो संगति, किसमें ये उपसर्ग लगा है? संगति, मूल शब्द क्या है? संगति। ठीक है, संगति यानी कि समानता होना। ठीक, समानता होना, लेकिन आ शब्द जैसे ही जुड़ गया इसका मतलब समानता ना होना। अब किस किस में समानता ना होना? तो दोस्तों कार्य, कार्य और कारण में, कार्य और कारण में, ठीक है, समानता ना होना, समानता ना होना, यानी कि ये दोनों इक्वल नहीं होते, ना तो कार्य कारण के बराबर होता है, ना ही कारण जो है कार्य के समान होता है। ठीक है, तो ये बात याद रखें, यानी कि कार्य और कारण समान नहीं होते, इसका मतलब ये है कि दोनों अलग-अलग होते हैं। ठीक है, दोनों अलग-अलग होते हैं। जैसे चोट किसी को लगती है और दर्द किसी को होता है। ठीक है, पीड़ा किसी और को होती है, तो चोट किसी को लगना और पीड़ा किसी और को होना। ठीक है, चोट लग रही है, अगर पीड़ा उसी के है तो मतलब क्या है? संगति है। ठीक है, लेकिन चोट किसी के लगी है और पीड़ा अगर किसी अन्य व्यक्ति को हो रही है तो वो क्या है? वो असंगति है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखें आप, असंगति यानी कि कार्य और कारण का एक समान ना होना। ठीक है, इतनी बात स्पष्ट होनी चाहिए आपको। देखते हैं अगला प्रश्न, गौर करेंगे दोस्तों।
ध्यान दें, पंक्ति है यहाँ पर, क्या है पंक्ति? दृग उर्झत टूटत कुटुम, दृग उर्झत टूटत कुटुम, जुरत चतुर चित प्रीति, जुरत चतुर चित प्रीति, परत गांठ दुर्जन हिये, परत गांठ दुर्जन हिये, दई नहीं यह रीति, दई नहीं यह रीति। ठीक है, तो बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है ये वैसे। ठीक है, तो दृग उर्जत टूटत कुटुम, जुरत चतुर चित प्रीति, परत गांठ दुर्जन हिये, यानी कि दुर्जनों के हृदय में क्या पड़ रही है? गांठ पड़ रही है। ठीक है, किसी दूसरे को देख करके, ठीक है, किसी दूसरे के अच्छे संबंधों को देख करके, कुछ इस प्रकार का है अर्थ। तो दई नहीं है रीति। ठीक है, तो यानी कि पहली पंक्ति में प्रीति शब्द है, देखो ध्यान दो। ठीक है, और दूसरी शब्दी में, दूसरी पंक्ति में क्या है? गांठ शब्द है। ठीक है, तो प्रीति मीन्स क्या होता है? एक तरीके से प्रेम। ठीक है, और गांठ, गांठ क्या हो गया? ये इसका अपोजिट हो गया। ठीक है, तो यानी कि दोनों ही असमान है, अपोजिट है एक दूसरे के। ठीक है, जहां गांठ, गांठ पड़ी होगी संबंधों में, वहां प्रेम कभी भी नहीं होगा, और जहां प्रेम होगा, और जहां प्रेम होगा वहां गांठ कभी नहीं होगी। अगर होगी भी तो वो प्रेम से बंधी हुई गांठें होंगी, यानी कि संबंध अच्छे होंगे, मधुर होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर शब्द पहचाने, तो पंक्ति को देखते ही आपको समझ में आना चाहिए कि दो विपरीत शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक है, एक प्रीति और एक गांठ। ठीक है, तो यहीं से आप पंक्तियों को पकड़ेंगे और समझेंगे कि यहाँ कौन सा अलंकार है। ठीक, तो देखते हैं प्रश्न फिर से। ठीक, ध्यान देंगे। उक्त दोहे में प्रयुक्त अलंकार कौन सा है? उक्त दोहे, दोहे में प्रयुक्त अलंकार कौन सा है? तो ऑप्शन बी असंगति, असंगति अलंकार है। ठीक है, असंगति अलंकार है, यानी कार्य और काल, कारण, कार्य और कारण में क्या है? समानता नहीं है। ठीक, व्याख्या देखते हैं प्रश्न की। गौर करेंगे दोस्तों, प्रस्तुत पंक्ति में असंगति अलंकार है। कौन सा अलंकार? असंगति अलंकार है। इस दोहे में उलझते हैं, ध्यान से सुनना, दोहे में क्या बात कह रहे हैं। उलझते हैं दृग, दृग क्या है इसमें? कारण है। और टूटता है कुटुंब, टूटता है कुटुंब, यानी कुटुंब, कुटुंब का अर्थ है कुटुंब, कुटुंब क्या है? ये कार्य है। ठीक है, तथा टूटता है कुटुंब, और कुटुंब क्या है? कारण है। ठीक है, बात तो एक ही है।
तो ध्यान से देखें यहाँ पर फिर से, और जुड़ती है चतुरों के चित्त में प्रीति, ठीक है, और जो चतुर लोग हैं ना उनके हृदय में प्रीति जुड़ रही है, यानी कि कार्य हो रहा है, प्रीति मीन्स कार्य। इसी प्रकार जुड़ती है चतुरों के चित्त में प्रीति, एक बार कारण भी है, ठीक है। तो यानी कि एक बार यह कार्य हो जाएगा और एक बार ये कारण हो जाएगा। फिर है गांठ पड़ती है दुर्जनों के हृदय में, ठीक है, और मतलब प्रीति जुड़ने से दुर्जनों के हृदय में क्या पड़ रही है, गांठ पड़ रही है, यानी कि कार्य, ठीक है। अतः कारण और कार्य में, कारण और कार्य में संगति का ना होना, संगति का ना होना क्या है, बताता है कि यहाँ पर असंगति अलंकार है, ठीक है, असंगति अलंकार है, यानी कि जो कार्य है वह कुछ है और कारण जो है वह अलग है, ठीक है, यानी कि कार्य कुछ हो रहा है और कारण बिना किसी कारण के ही समस्या किसी और को हो रही है, ठीक है, तो ये बात है, समझ गए। तो असंगति अलंकार आपके सामने है। तो दोस्तों ये उदाहरण इतनी बार रिपीट हुआ है, सबसे ज़्यादा रिपीट हुआ उदाहरण है ये, ठीक है। तो ध्यान रख लें इसको कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो एक बार फिर से देखें, दृग उर्जत टूटत कुटुम, जुरत, जुरत मीन्स जुड़ना, चतुर चित्त प्रीति, चतुर व्यक्तियों के हृदय, चित्त मीन्स हृदय में प्रीति जुड़ रही है, ठीक है, यानी कि संबंध अच्छे हो रहे हैं। परत गांठ दुर्जन हिये, हिये मीन्स भी हृदय होता है, ठीक है, और जो दुर्जन व्यक्ति हैं उनके हृदय में गांठ पड़ रही है ये सब देखकर। तो दई नई यह रीति, ठीक है, और ये नई रीति दी गई है, ठीक। तो यहाँ पर क्या है, असंगति अलंकार है, ठीक, याद रखेंगे दोस्तों। हमारा अगला अलंकार है दोस्तों कौन सा, दृष्टांत अलंकार। कौन सा, दृष्टांत अलंकार, ठीक है, क्या है देखते हैं। निम्नलिखित, पहली बात तो दृष्टांत अलंकार क्या होता है ये समझें। तो उपमेय, उपमान, उपमेय, ठीक है, उपमेय, उपमान और साधारण धर्म, साधारण धर्म, ठीक है, साधारण धर्म, ऐसे देखें ये हैं, ये तीन बातें हैं, उपमेय, उपमान और साधारण धर्म में, यानी इन तीनों में जब बिंब या प्रतिबिंब, किसकी, बिंब या प्रतिबिंब, ठीक है, प्रतिबिंब, ठीक है, प्रतिबिंब बिंब या प्रतिबिंब। बिंब क्या होता है? जैसे हम कोई पंक्ति पढ़ते हैं, किसी बात को सुनते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, हमारे मस्तिष्क में जब कोई चित्र बनता है तो उसे हम बिंब कहते हैं, ठीक है, उसे हम बिंब कहते हैं। और जैसे प्रतिबिंब क्या हो गया, मान लीजिए आप शीशे के सामने खड़े हुए हैं, ठीक है, तो आपकी छवि शीशे में दिखती है, ठीक है, आपने गौर किया होगा तो उल्टी दिखती है, ठीक है। जैसे आपने आप आप अपने सिर के बाल बनाते होंगे ना, बाल मांग निकालते होंगे तो देखेंगे आप निकालते हैं राइट साइड तो उसमें दिखेगी लेफ्ट, अगर लेफ्ट साइड निकालते हैं अपनी मांग, बालों को सही करते हैं तो वो दिखेगी राइट साइड। यानी कि प्रतिबिंब बिंब का उल्टा होता है। प्रतिबिंब बिंब का, अगर बिंब ऐसे है तो प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि दृष्टांत अलंकार वहां होता है जहां पर उपमेय यानी जिसकी तुलना की जाए, उपमान जिससे तुलना की जाए, साधारण धर्म जिसके ए, मतलब जिन शब्दों से की जाए, ठीक, कुछ ऐसा। तो इन तीन इन तीनों में जब बिंब और प्रतिबिंब की हमें झलक दिखाई देती है तो वहां पर क्या होता है, दृष्टांत अलंकार होता है। दृष्टांत अलंकार, तो दृष्टांत शब्द से ही आप समझ लें, दृष्ट, दृष्ट यानी कि दृष्टि, ठीक है, यानी कि जो हमें दिखाई दे, ठीक है। दिखाई कैसे देगा, या तो बिंब के रूप में या फिर प्रतिबिंब के रूप में, ठीक है। और ये किस में दिखाई देंगे, या तो उपमेय में दिखेंगे या उपमान में दिखेंगे या साधारण धर्म में दिखेंगे, ठीक है। तो वहां क्या हो जाएगा, दृष्टांत अलंकार, ठीक है। तो ये बात आप कुछ ध्यान रखेंगे, जरूरी बातें, ठीक। देखते हैं अगला प्रश्न दृष्टांत अलंकार से संबंधित प्रश्न है दोस्तों हमारा, ध्यान दें, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, ठीक है। पूछ रहे हैं कि पंक्तियों में अलंकार बताइए, पंक्तियां क्या हैं देखते हैं। एक मयान में, मयान क्या होता है, जिसमें तलवार रखी जाती है, ठीक है, तलवार का जो ऊपर का कवर होता है उसे मयान कहते हैं, ठीक। तो एक मयान में दो तलवारें कभी नहीं रह सकती, एक मयान में दो तलवारें कभी नहीं रह सकती, ठीक है। किसी और पर प्रेम नारियां पति का क्या सह सकती हैं, तो किसी और पर प्रेम नारियां पति का क्या सह सकती हैं, मतलब जिस तरह से एक मयान में दो तलवार कभी नहीं रह सकती हैं, इसी तरह से अगर कोई विवाहित या कोई अविवाहित महिला है, अगर उसका किसी से प्रेम संबंध है, ठीक है, तो वह कभी भी किसी अन्य स्त्री को अपने प्रेमी के साथ नहीं देख सकती, बर्दाश्त ही नहीं कर पाएगी, ठीक है ना। तो ये क्या है, यानी कि जिस तरह से दो तलवारें एक मयान में नहीं रह सकती, इसी प्रकार से क्या है कि किसी और पर प्रेम, पर प्रेम शब्द देखो, पर यहाँ पर वो नॉर्मल पर नहीं है जिसका अर्थ अंग्रेजी में ऑन होता है, किसी की जैसे पर, ठीक है, ऑन, ये वो नहीं है। पर मीन्स दूसरे, यहाँ पर पर का अर्थ क्या है? दूसरे, ठीक है। जैसे परजीवी, पर से एक होता है परजीवी, दूसरों पर आश्रित, ठीक है, जीव जो होते हैं, तो परजीवी तो यानी दूसरा, तो पर प्रेम नारियां यानी कि दूसरों से प्रेम नारियां पति का कैसे सह सकती हैं, ये है अर्थ पंक्ति का, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है? यहाँ पर अलंकार है दोस्तों दृष्टांत अलंकार। क्या है? दृष्टांत अलंकार है, ठीक है। पीजीटी परीक्षा 2010 में आया हुआ प्रश्न है ये। देखते हैं व्याख्या, गौर करेंगे दोस्तों। जहां पहले कोई बात कहकर उससे मिलती जुलती बात द्वारा दृष्टांत दिया जाए, जब कोई बात हमने कह दी और सेम उसी बात से जुड़ी हुई बात हमने अगले वाक्य में कह दी, यानी अगली पंक्ति में कह दी, ठीक है, तो वहां पर और यानी कि कोई हमने दृष्टांत दिया, दृष्टांत का मतलब होता है उदाहरण, ये बात याद रखें। दृष्टांत का मतलब क्या हो गया? उदाहरण हो गया। यानी कि एक पंक्ति हमने पहले कह दी, जैसे दो मयान में तलवारें, पहले तो हमने ये बात दी, ठीक है, और दो मयान से फिर हमने तुलना यानी करते हुए हमने सेम उसी प्रकार का एक सजीव उदाहरण उठाया, किसका? एक स्त्री पुरुष के प्रेम का, ठीक है, तो वो चीज, तो यानी कि वहां पर क्या हो गया? दृष्टांत, ठीक है, दृष्टांत दिया हमने, यानी कि पहले पंक्ति जो थी उसी के समान हमने अन्य पंक्ति समान लगभग मिलती हुई, समान पूरी तरह से नहीं, लगभग मिलती जुलती हुई, यानी कि जो दोनों का एक जैसा अर्थ निकाल रही हूँ, ठीक है, दोनों पंक्ति का एक ही जैसा अर्थ निकल रहा हो, ठीक है, तो वहां पर दृष्टांत हो गया। लेकिन समानता किसी शब्द द्वारा प्रकट ना हो और कहीं भी किसी भी शब्द के द्वारा उन दोनों ही पंक्ति में जब समानता प्रकट नहीं होती, समानता प्रकट, समानता ये इक्वल का निशान समानता का निशान है, ठीक है, तो ऐसे समझे इसको, प्रकट नहीं होती तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? दृष्टांत अलंकार होता है। इसका मतलब यह है कि पंक्तियां, पंक्ति कैसी होंगी? पंक्ति होंगी वो एक पंक्ति जो है, एक जो है वो किससे? अगली पंक्ति से मिलती जुलती होगी, यानी कि पहली पंक्ति दूसरी से मिलती जुलती होगी, लेकिन वहां पर उन पंक्तियों में कोई भी शब्द ऐसा नहीं होगा जिससे कि दोनों पंक्तियों में समानता दिखाई दे, यानी कि अर्थ हम समझ रहे हैं, ठीक है, समानता नहीं दिखाई दे रही, लेकिन हमने दृष्टांत दिया है।
ठीक है, तो वहां क्या हो गया, दृष्टांत अलंकार हो गया। देखते हैं फिर से व्याख्या, तो गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर क्या है, ध्यान दें। प्रस्तुत पंक्ति का अर्थ है कि एक मयान में दो तलवारों का रहना वैसे ही असंभव है। जैसे देखो कैसे इस प-, अगर कोई भी दृष्टांत अलंकार आपके सामने आ जाएगा तो आप उसकी व्याख्या कैसे करेंगे, ये चीज समझें। जैसे ही और वैसे ही, ये दो शब्दों पर आप ध्यान दें, ठीक है। वैसे ही, जैसे ही, या फिर जैसे ही वैसे ही, ये दो शब्द ध्यान दें, ठीक है। तो एक मयान में दो तलवारों का रहना वैसे ही असंभव है जैसे, जैसे कि एक पति का दो नारियों पर अनुरक्त रहना पति सहन नहीं कर सकती, ठीक है। तो यानी कि जैसे एक तलवार का रहना, दो तलवारों का एक मयान में रहना असंभव, यानी कि संभव ही नहीं है, संभव ही नहीं है कि एक मयान में दो तलवारें रहें, तो फिर जो अपने पति को दूसरी महिला के साथ कैसे कोई पत्नी जो है सहन कर पाएगी, ठीक है। और केवल महिला ही नहीं, कोई अगर पुरुष व्यक्ति है, अगर उसकी पत्नी, ठीक है, अगर किसी अन्य व्यक्ति से संबंध बनाएगी तो वह पति भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तो ये बातें दोनों पर ही लागू होती हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ महिलाएं, महिलाओं पर ही बात लागू हो रही है, बिल्कुल नहीं, ठीक है, दोनों पर ही। तो मतलब ये चीज उदाहरण बना दिया है कि पत्नी नहीं, तो इससे कहीं ना कहीं पुरुषों की इमेज एक तरह से खराब करने वाली बात है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो स्त्रियां भी हो सकती हैं, क्यों नहीं हो सकती, ठीक है। खैर हमें इतना डीप नहीं जाना है, सिर्फ उदाहरणों को समझना है, तो हम सिर्फ अपनी स्टडी करने आए हैं, स्टडी करेंगे, ठीक है। तो ध्यान दे दोस्तों, तो इस प्रकार से यानी कि प्रेम तो किसी को भी हो सकता है, यानी कि पुरुषों को भी हो सकता है, महिलाओं को भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये कह रहे हैं कि असंभव है, असंभव है कि वो बर्दाश्त ही नहीं होंगी चीज़ें, ठीक है। तो ना रहना बिल्कुल अपोजिट जा रहा है ये, ठीक है। तो इसी प्रकार ये यहाँ पर क्या है दोस्तों, दृष्टांत अलंकार है। क्या है, दृष्टांत। पहले दृष्टांत दिया, ठीक है, और फिर अपनी बात रखी, तो ये क्या हो गया, दृष्टांत अलंकार। और ध्यान रखें किन्हीं पंक्तियों को पढ़ते ही आपका जैसे ही और वैसे ही जैसे शब्द अगर आपके माइंड में क्लिक कर रहे हैं तो समझ लीजिए वहां पर दृष्टांत अलंकार है, ठीक है। बात मुझे लगता है स्पष्ट हो चुकी होगी, ठीक है। अगला अलंकार होगा व्यतिरेक अलंकार, इसे हम अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।